अब आप देखिए, ये इनकी व्हील चेयर है, जैसे ये गाड़ी चला के आते हैं, ड्राइव करके आते हैं, तो उसके बाद ऐसा नहीं है कि आप लोग सोच रहे होंगे कि ऐसे ही मैं दिखा रहा हूं, इसलिए आपको पूरी तस्वीर दिखा रहा हूं कि अब आप देखिए ये कैसे नीचे आते हैं। और मजे की बात है कि गाड़ी ड्राइव करते हैं, गजब का कारनामा कर रहे हैं जोशी जी। अब आप देखिए, पैरों से आ, सक्षम नहीं है, लेकिन फिर भी ऊपर वाले ने बहुत कुछ दिया है। अब आप देखिए, ये नीचे आए, ये व्हील चेयर में आ गए और अब इन्होंने अपनी गाड़ी छोड़ दी है। अब ये अंदर की तरफ चलेंगे, आ, अपने घर पे चलेंगे। नमस्कार, मैं राजेश पोल खोल बहुगुणा और आप देख रहे हैं पर्वतवाणी लाइव। मैं इस समय नेहरू ग्राम में हूं और नेहरू ग्राम में Biru Joshi जी के घर में हूं। Biru Joshi जी हालांकि पैरों से विकलांग हैं, लेकिन किसी भी एंगल से मुझे ये विकलांग लग नहीं रहे हैं। अब आप कह रहे होंगे ये कैसा मजाक आप कर रहे हैं, व्हील चेयर में बैठे हैं Biru Joshi जी और आप कह रहे हैं कि विकलांग नहीं है। वो मैं आपको बाद में बताऊंगा, लेकिन पहले Biru Joshi जी, सबसे पहले तो बहुत बहुत धन्यवाद। और बड़े हिम्मत वाले हैं आप, ऐसे हिम्मत वाले कमी है कि ऐसा कारनामा आप कर रहे हैं, वो मैं अपने दर्शकों को बाद में बताऊंगा, लेकिन पहले तो बहुत बहुत धन्यवाद, आपने हमें याद किया।
बहुत बहुत धन्यवाद मैं पर्वतवाणी का करना चाहता हूं और सबसे ज्यादा धन्यवाद आपका करता हूं कि जो कि आपने इतनी सारी खबरों के बीच एक ऐसी खबर लेने की सोची कि मैं एक दिव्यांग को दिखाऊं और उस दिव्यांग को सारे जो मेरे जैसे दिव्यांग भाई लोग अपने घर में हिम्मत हार के बैठे हैं उनको एक हौसला देने का काम किया। उसके लिए मैं आपका हमेशा ऋणी और आभार व्यक्त करता हूं।
जोशी जी, आप दिव्यांग नहीं हैं, आप प्रेरणा स्रोत हैं उन लोगों के लिए जो हार कर थक कर घर पे बैठ जाते हैं और जिंदगी से मायूस हो जाते हैं। और मैं कह रहा हूं कि ऐसे ही बीरू जैसी जोशी जी जैसे लोग हैं जिनकी वजह से मुझे हिम्मत मिलती है, मुझे और प्रेरणा मिलती है कि मुझे अभी और लोगों तक पहुंचना है। तो ये पैरों में जो आप आ, सक्षम नहीं है अभी समय चलने में, क्या हुआ था, कैसे ये हुआ?
सर मेरा नाम Biru Joshi है, मैं जिला चमोली के थराली ब्लॉक, मेरा गांव का नाम चेपड़ो है। मां नंदा देवी का एक पड़ाव है सर, आपने सुना होगा नेगी जी के एक गीत में चेपड़ों का थुक दारू का नंदा राज राजेश्वरी, तो मैं उस गांव से हूं सर। और 99 में सर मैं हाई स्कूल के पेपर दिए थे, तो आपको जैसा कि संज्ञान होगा सर, यूपी बोर्ड के टाइम पे अखबार में रिजल्ट आता था सर, तो मैंने भी पेपर दिए थे साइंस सेट से, और मैं खुशी में गया था कि मैं अपना रिजल्ट देखने जाऊं, तो कुदरत का शायद यही करिश्मा होगा सर कि मेरा जीप एक्सीडेंट हो गया सर। और जीप एक्सीडेंट जब हुआ तो सर 99 में मेरा रीढ़ की हड्डी टूट गई सर। तो उसके बाद सर बहुत सारे इलाज चले, डॉक्टरों ने बिल्कुल कह दिया था कि स्पाइनल कॉर्ड का अभी तक कोई ट्रीटमेंट है नहीं और आपको व्हील चेयर में अपना जीवन बिताना पड़ेगा। तो सर मैंने सोचा कि आ, आप यहाँ पे से जीवन कैसा शुरुआत किया जाए, तो मुझे ऐसा लगा कि बीरू आप आ, माइंड से दिव्यांग नहीं हो, आप शरीर से दिव्यांग हो, आप अपने दिमाग से स्वस्थ हो। तो दिमाग से स्वस्थ हो, जो मेरे सबसे बड़ी जीत थी और मैंने लिखना शुरू किया सर। मैं ऐसे क्षेत्र में था, माँ नंदा की आशीर्वाद था, मैंने नंदा देवी के गीत लिखना शुरू किया। 2014 में नंदा रात जात जब चली थी सर, तो उसमें सुपल हुए गए नंदा तेरी जात से मेरी सीडी आई। और 2011 में हंस फाउंडेशन माता श्री मंगला जी, श्री भोले जी महाराज जी का मुझे बहुत बड़ा आशीर्वाद मिला। और तब से मैं माता जी सत्संग करती थी और मैं उनके प्रोग्राम में भजन का आ, काम करता था सर।
चलिए, आप लोगों ने शोले फ़िल्म देखी होगी, शोले में जय और बीरू थे, तो वो बीरू भी किसी से कम नहीं थे, लेकिन ये बीरू भी किसी से कम नहीं है। और मैं फिर कह रहा हूं कि जो जिंदगी की जंग को एक हारने की कगार पर हैं, वो सीखें Biru Joshi जी से। अभी मैं दिखाऊंगा आपको कि ये क्या क्या और कारनामे करते हैं, क्योंकि मुझे किसी भी एंगल से ये विकलांग वैसे नहीं लग रहे। पैरों से हो सकता है कि परमात्मा की यही इच्छा रही होगी, लेकिन इन्होंने अपनी प्रबल इच्छा शक्ति से, दृढ़ इच्छा शक्ति से बहुत कुछ कारनामे किए। तो जोशी जी, आपने कहा है कि माता के बहुत सारे के भजन आपने गाए हैं, तो उसमें से आप थोड़ा सा हमारे दर्शक भी सुनना चाहेंगे, क्या कुछ उनके लिए माँ नंदा देवी राजजात यात्रा पे कोई दो लाइनें चार लाइनें हमारे दर्शकों के लिए आप लेके आएंगे?
बिल्कुल सर, मैं माँ नंदा का बहुत सुंदर भजन स्टेज पे भी गाता हूँ और आपको भी दो लाइनें सुनाऊंगा। जय हो नंदा देवी तेरी जय बोला, गढ़ कुमों की माता मेरी जय बोला। हे जय बधाण माता बल तेरा मैती होला, मल बधाण जालू माँ नंदा जी कु डोला, शिव कैलाश जालू माँ नंदा जी कु डोला। हे सिद्ध पीठ नोटी बे चले राज जात, हे त्यार में त्वाड़ा नोटी बे चले राज जात। नंद केसरी माहोला गढ़ कुमों को साथ। जय हो नंदा देवी तेरी जय बोला, गढ़ कुमों की माता मेरी जय बोला। हे ग्यारह वर्ष पूजा हुंदी बैदनी का ताले, जख तेरा हाथून हुए राग सू को काले। बारहों साले माँ तेरो चौसिया हुए खाड़ू, वाण गोमा भाई तेरो देवता रेंदु लाटू। जय हो नंदा देवी तेरी जय बोला, गढ़ कुमों की माता मेरी जय बोला।
बोल माँ नंदा राज राजेश्वरी की जय।
जय। बहुत सुंदर गीत और बहुत सुंदर गीत का साथ हम आपकी जो आवाज है वह अलग ही करुणा था, अलग ही दर्द था, तो ये वास्ता आप बधाई का पात्र भी हैं जोशी जी।
बहुत बहुत धन्यवाद भाई साहब। जब मेरा एक्सीडेंट हुआ था तो मैंने सोचा कि मैं अपने जैसे लोगों के लिए, जो लोगों के साथ भगवान ऐसे दुर्घटनाएं कर देता है और वो घर में एक बोझ बन जाते हैं, मैंने सबसे पहले ये सोचा कि मैं बोझ नहीं बनूंगा किसी पे। आज मैं पूरे उत्तराखंड में मेरे पास ऐसी गाड़ी है जिससे मैं खुद ड्राइव करता हूँ, खुद एक जगह से दूसरे जगह जाता हूँ। तो मैं मानता ही नहीं हूँ कि मैं दिव्यांग हूँ और कभी लगता भी नहीं कि मैं दिव्यांग हूँ। आज आ, मैं एक स्टेज शो करता हूँ, लोगों के बीच जाता हूँ, मुझे वो प्यार मिलता है जो एक आम आदमी को मिलता है सर।
बहुत अच्छी बात कही है जोशी जी ने। देखिए, प्यार में कोई कमी नहीं हमारे उत्तराखंडी रखते हैं, और अगर आपके अंदर जज्बा है, जिंदा दिली है, तो फिर तो किसी चीज की कमी नहीं है। इसके अलावा माता मंगला देवी जी से आपका मिलन कैसे हुआ, कैसे आप उनसे मिले? क्योंकि उनकी कृपा उत्तराखंड पे बड़ी बनी रहती है, हम भी देखते हैं कि वो दान अनुदान में कहीं भी पीछे नहीं होती है, तो कैसे उनसे मिलन हुआ, कैसे मिलाप हुआ आपका?
शायद बहुगुणा जी आपने बहुत अच्छी बात कही। माता मंगला जी मुझे सच में माँ नंदा के रूप में मिली। 2011 में कोटद्वार में एक भव्य प्रोग्राम था जहाँ पे माता श्री मंगला जी ने दिव्यांगों को सम्मान करने की सोच रखी। तो उसी दिव्यांग कार्यक्रम में मैं भी माता जी से मिला और मैंने माता जी से कहा कि माता जी मैं माँ नंदा के क्षेत्र से आता हूँ और भजन लिखता हूँ। तो माता जी ने मुझे उसके बाद दिल्ली प्रोग्राम होता है सत्संग का, तो बोला ठीक है आप वहाँ जरूर भजन गाएंगे। तो 2011 से मेरी जर्नी हंस फाउंडेशन में हुई और उसके बाद आज 10-11 सालों से मैं हंस फाउंडेशन का सोशल पेज भी मैं ही चलाता हूँ सर, सेवा भी और सम्मान भी। और सेवा भी सम्मान भी के माध्यम से बहुगुणा जी मैं आपको बताना चाहता हूं कि कोविड 19 के संकट काल में ऐसे सुदूरवर्ती क्षेत्र, चाहे वो थराली ब्लॉक का अंतिम गांव रतगांव हो, चाहे देवाल ब्लॉक का अंतिम गांव वाण हो, मैं खुद आ, कंधे में चढ़ चढ़ के मास्क, सैनिटाइजर, निमोलाइजर, ऑक्सीमीटर मैंने गांव-गांव में वितरित किया। तो वहां लोगों का जो प्यार मुझे मिला कि लोगों ने कहा कि आज तक इस क्षेत्र में कभी किसी ने सुध नहीं ली, पहला ऐसा कोई व्यक्ति आज हमारे लिए रियल हीरो हो कि जो एक दिव्यांग होने के बावजूद, क्योंकि आपको पता है कि उस क्षेत्र में गाड़ियों की इतनी सुविधा है नहीं, मेरे दोस्त लोगों ने मुझे पीठ पे उठा उठा के, मैं आपको वीडियो दिखाऊंगा सर, पीठ पे उठा उठा के गांव में ले गए, अपने हाथों से मैंने स्वयं हंस फाउंडेशन का प्रतिनिधित्व करके वहां लोगों को मास्क सैनिटाइजर वितरित किया सर।
अच्छा, इसके अलावा जो आपने माँ नंदा देवी राज्य आता का सुंदर गीत कहा है, इसके अलावा भी और कोई भजन है? एक भजन हम और सुनना चाहेंगे अगर आपकी इजाजत हो तो।
जी सर, मैं एक सैनिक का बेटा हूँ।
अच्छा।
मेरे पिताजी आर्मी में कारगिल युद्ध में मेरे पिताजी ने लड़ाई लड़ी थी और उस समय उन पे गोली भी लगी थी सर। तो मैं इसलिए अपना आपको भाग्यशाली समझता हूँ कि मैंने एक सैनिक परिवार से जन्म लिया है सर। और मेरी हिम्मत इसीलिए शायद चार गुनी ज़्यादा है क्योंकि मैं एक सैनिक का पुत्र हूँ सर। और भगवान की शायद यही इच्छा थी कि पिछले वर्ष मेरे मात माता और पिताजी अचानक गुजर गए सर। उनका साया मेरे सर से उठ गया, लेकिन वो मेरे साथ हैं सर, क्योंकि आप जैसे लोग मेरे साथ हैं तो मैं सोचता हूँ शायद माँ पिताजी के आशीर्वाद में ही आप जैसे लोग मेरे साथ जुड़े हैं सर। और मैं सैनिक का एक बहुत सुंदर गीत मैंने स्वयं लिखा है और गाया भी है सर, मैं ज़रूर सुनाना चाहूँगा सर।
जी। जी जी।
धुंधे छाई रेंदी माजी, हे माजी, ये कालू का डांडा। कुहेड़ी छाई रेंदी, हे माजी, ये कालू का डांडा। धुंध छाई रेंदी माजी, हे माजी, ये कालू का डांडा। कुहेड़ी छाई रेंदी, हे माजी, ये कालू का डांडा। ये कालू का डांडा माजी, पानी किच खैरे। हाथ मुख धूण माजी, हुए जांदी देरे। तब औंदी तेरी याद है माजी, ये कालू का डांडा। कुहेड़ी छाई रेंदी है माजी, ये कालू का डांडा। भारत माता की जय।
बहुत सुंदर है जोशी जी, बहुत सुंदर आप गाते भी हैं और गाने के साथ साथ में आप बहुत अच्छे इंसान भी हैं। देखिए, इंसान अच्छा होना बहुत जरूरी है, क्योंकि अगर आपकी नीयत और नीति अच्छी होती है तो हमारे जो दर्शक हैं उनका प्यार भी मिलता है, ऊपर वाले का आशीर्वाद भी मिलता है। तो उत्तराखंड की जो जनता है उसको क्या कहना चाहते हैं Biru Joshi जी जाते जाते?
सर, बहुत देवतुल्य शायद हमारा उत्तराखंड इतना खूबसूरत है और उससे ज़्यादा खूबसूरत हमारे उत्तराखंड के लोग हैं। सर, मैं यकीन नहीं मानो सर, मैं जब मॉल में जाता हूँ या कोई ऐसी जगहों में जाता हूँ जहाँ पे सीढ़ियाँ होती हैं तो चार लोग आ जाते हैं मदद करने के लिए। तो शायद ये खूबसूरती हमारे इतने सुंदर उत्तराखंड की है। और मेरी एक थोड़ी सी ठेस है सर, मैं आपसे ज़रूर इस बात को शेयर करूँगा कि ज़रूर मतलब सरकार दिव्यांगों को लेके सर बहुत बड़े वादा तो करती है सर, लेकिन सर कहीं ना कहीं हम जैसे लोगों के लिए ज़रूर सरकार को ऐसे कार्यक्रम करना चाहिए, चाहे आप बड़े बड़े कॉलेजों में हम लोगों से कॉन्फ्रेंस कराना चाहिए, क्योंकि सर मैंने बहुत पहले चंडीगढ़ में एक कार्यक्रम किया था, तो यकीन आप करेंगे कि जब दो साल बाद रिज़ल्ट पता चला, जब वहाँ पे मैंने नशाखोरी के विरुद्ध में बोला कि मैं जब दिव्यांग होने के बाद नशा नहीं करता हूँ, हम क्योंकि सबसे ज़्यादा तो हमको दुख होता कि यार हम चल फिर नहीं सकते हैं। उसके बावजूद भी मैंने वहाँ पे लोगों को तो बहुत सारे लोगों ने नशा छोड़ दिया था, उस यूथ पीढ़ी ने नशा को छोड़ दिया था सर। तो मुझे लगा कि मैं अगर दो लोगों को भी नशा छुड़वा सकता हूँ तो ये मेरे लिए बहुत बड़ी सौभाग्य की बात है। तो सरकार को हम जैसे लोगों के लिए एक प्लेटफॉर्म देना चाहिए। आगे कॉलेजों, यूनिवर्सिटियों में हमसे ज़रूर पाँच मिनट, दस मिनट का टाइम लेके ऐसे यूथ के लिए मैं मॉडिफाइड बनना चाहता हूँ सर, और कहना चाहता हूँ अपने यूथ लोगों को कि आप नशा से बिल्कुल बचें सर, क्योंकि अगर मेरे जैसे बीरू अगर ये कमाल कर सकता है तो आप तो भगवान ने पाँव दिए हैं, हाथ दिए हैं, दिमाग दिए हैं, तो आप बिल्कुल नशा छोड़िए सर। ये मैं सरकार से गुजारिश करूंगा कि जल्द ज़रूर हमको भी एक ऐसा मंच प्रदान करें जहाँ पे हम अपने जैसे युवाओं के लिए मॉडिफाइड कर सकते हैं सर।
बीरू जी ने बहुत अच्छी बात कही है और अब मैं आपको दिखाना चाहूंगा कि ये इनके पास बलेनो है ब्लू ब्लू कलर की, उसको ये कैसे ड्राइव करते हैं, क्या क्या मैकेनिज्म इन्होंने उस पर लगाया है, आइए वो देखते हैं। चलिए अब दिखाते हैं आपको जोशी जी ये कैसे ड्राइविंग करते हैं और कैसे इनकी गाड़ी है, क्या कुछ इन्होंने गाड़ी में कुछ बदलाव किए हुए हैं और इनकी हिम्मत की दाद भी देंगे। तो कैमरामैन को कहूंगा थोड़ा नजदीक आ जाए। जी जोशी जी थोड़ा दिखाइए गाड़ी खोल के। अब आप देखिए ये गाड़ी में इन्होंने <clears throat> ये क्या लगाया है जोशी जी?
सर ये एक्सीलेटर है और ये ब्रेक है।
हाँ।
और सर जैसे आप लोग पाँव से, क्योंकि मैं 99 में मेरा एक्सीडेंट हो गया था तो मेरा इतने से नीचे हिस्सा काम नहीं करता है।
अच्छा। हाँ। हाँ।
तो सर जैसे आप लोग क्लच पाँव से दबाते हैं तो मैं हाथ से दबाता हूँ, तो ये लॉक हो जाता है सर।
अच्छा। ठीक है।
और मैं उसके बाद डाल के इसको उठाओ और ये रेस दो और ये ब्रेक दो सर।
अच्छा। अच्छा, मतलब वो हाथ वाली जो पैर वाली जो सारी मूवमेंट थी वो आप इन लीवरों पे ले आए ऊपर।
जी जी बिल्कुल सर बिल्कुल। और ये मैं हाथ से अब मैं आठ दस साल से चला रहा हूँ तो सर मुझे बहुत अच्छा कंफर्टेबल महसूस होता है।
हाँ।
और अपना आप को मैं दिव्यांग समझता ही नहीं हूँ, क्योंकि आज जो आम आदमी भी गाड़ी चलाने से कतराता है तो मैं हाथ से चलाता हूँ। ये सबसे बड़ी खूबसूरती है सर।
तो ये सारी डिजाइनिंग आपने करवाई कहाँ इस गाड़ी में?
सर मैंने इंटरनेट में एक दिन सर्च मारा कि दिव्यांगों क्या दिव्यांग लोग भी गाड़ी चला सकते हैं, तो पूरी साइट खोली तो जयपुर पता चला मुझे कि कोई दिव्यांग जन है, तो उन्होंने मॉडिफाइड कर रखी थी कार, तो उन्होंने कहा बिल्कुल हो जाएगा। फिर जयपुर से मिस्त्री आए मेरे घर पे, फिर उन्होंने ये कार मॉडिफाइड करवाई।
अच्छा, तो थोड़ा सा आप चला के दिखाएं, हल्का सा आगे तक। अब आप देखिएगा कैसे ये चलाते हैं, धीरे धीरे आप चलाइएगा।
सर जैसे ये गाड़ी स्टार्ट की सर, और जी सर ये मैंने गियर डाला सर, और ये आप देख रहे होंगे सर बिल्कुल ही ये ये रेस है सर और ये ब्रेक है सर।
हाँ, स्टार्ट हो गई, गियर डाल दिया। हाँ। हाँ, ये ये हाँ। ये
तो पूरा पहाड़ों में चलता हूँ सर, चाहे बद्रीनाथ हो केदारनाथ हो, जिला चमोली से मैं रहने वाला हूँ और मैं यहाँ से सात घंटे में अपने गांव पहुंच जाता हूँ सर।
हाँ। वाह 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 वाह।
जी और जी।
चलिए ठीक है। चलिए अब आप देखिएगा, कहते हैं हिम्मत मर्दा मदद खुदा, बड़ी बड़ी मिसाल है। अगर आप जीना चाहते हैं और जीने का जज्बा रखते हैं तो फिर मुश्किलें आपके आगे नहीं आती। ये जोशी जी ने दिखाया है। अच्छा जोशी जी, अब जब आप नीचे आते हैं तो कैसे प्रोसीजर रहता है, कैसे आते हैं, वो दिखाना चाहेंगे, बने रहें।
जी सर।
अब आप देखिए, ये इनकी व्हील चेयर है, जैसे ये गाड़ी चला के आते हैं, ड्राइव करके आते हैं, तो उसके बाद ऐसा नहीं है कि आप लोग सोच रहे होंगे कि ऐसे ही मैं दिखा रहा हूं, इसलिए आपको पूरी तस्वीर दिखा रहा हूं कि अब आप देखिए ये कैसे नीचे आते हैं। और मजे की बात है कि गाड़ी ड्राइव करते हैं, गजब का कारनामा कर रहे हैं जोशी जी। अब आप देखिए, पैरों से आ, सक्षम नहीं है, लेकिन फिर भी ऊपर वाले ने बहुत कुछ दिया है। अब आप देखिए, ये नीचे आए, ये व्हील चेयर में आ गए और अब इन्होंने अपनी गाड़ी छोड़ दी है। अब ये अंदर की तरफ चलेंगे, आ, अपने घर पे चलेंगे। ये अब अपने घर पे प्रस्थान किया है। तो ये आपने देखा है कि अगर आप जीना चाहते हैं और जीने की उमंग है और हौसले बुलंद हैं, तो फिर Biru Joshi जी से जरूर मिलिए। ये एक मिसाल है, मेरे लिए भी मिसाल है। अंत में कुछ कहना चाह रहे हैं?
सर, जाते जाते मैं एक शायर से इस प्रोग्राम का अंत करना चाहता हूं कि गर अंधेरों से है लड़ना ये खुद ही आ जाएगा, सिर्फ समा की तरह खुद को जलाकर देखिए, जिंदगी संघर्ष में ही मुस्कुराती है सदा, आप भी इसका एक परचम उठाकर देखिए। बहुत बहुत धन्यवाद पर्वतवाणी जी का और विशेष आभार बहुगुणा जी का।
चलिए, समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
बहुत बहुत धन्यवाद सर। जय मां नंदा।
चलिए, अगर आपके अंदर भी जीने का जज्बा है, आप भी कुछ हुनर रखते हैं, तो आप कॉल कीजिएगा, ये राजेश पोल खोल बहुगुणा पहुंचेगा आपके द्वार। तो फिलहाल अभी के लिए बस इतना ही। देखते रहिए पर्वतवाणी लाइव।